ओम हनुमंते नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, hanuman jayanti वाले दिन कर लें एक उपाय, एक महीने में सारा कर्ज दूर हो जाएगा। कितना भी बड़ा कर्ज हो तो आपको इस दिन शाम के समय यह उपाय जरूर करना है। जो उपाय मैं आपको बताने वाला हूँ, यह उपाय बहुत ही चमत्कारी और प्रभावशाली है। अगर आपने यह उपाय कर लिया तो कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी, हर प्रकार की मनोकामना आपकी पूरी होगी। हनुमान जी का जन्मोत्सव मनाया जाता है चैत्र पूर्णमासी वाले दिन। चैत्र पूर्णमासी वाले दिन हनुमान जी का जन्म हुआ था। साक्षात बालाजी महाराज हमारे बीच में विराजमान है, हमारे ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखे हुए हैं और कलयुग में बालाजी महाराज का ही राज्य है। भगवान श्री रामचंद्र जी ने आशीर्वाद दिया था कि कलयुग में जो भी भक्त तुम्हारी आराधना करेंगे उनके सभी कार्य सिद्ध होंगे। चारों युग प्रताप तुम्हारा। तो भगवान जी का जो प्रताप है वह चारों युगों में है। तो बालाजी महाराज की पूजा करने से हमारे सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। संकट मोचन बालाजी महाराज हमारे सभी कष्टों को दूर करते हैं। आपको क्या करना है, आटे का चौमुखी दीपक बना के तैयार करना है। दोस्तों ध्यान से सुनना है जो मैं उपाय आपको बता रहा हूँ। आटे का चौमुखी दीपक आपको बना के तैयार करना है और साथ ही आपको 27 लौंग की एक माला बनानी है, चौवन दानों की, यानी 27 लौंग और 27 ही गुलाब के फूल उस माला के अंदर होने चाहिए। ये माला बना के आपको तैयार कर लेनी है। साथ ही आपको दो फल लेने हैं, केले के फल ले लें और भगवान जी के लिए मीठा पान, ये सामग्री आपको लेनी है। सभी सामग्री लेकर के हनुमान जी के सामने जाएंगे और साथ ही थोड़ा सा गुड़ और मसूर की दाल, ये चीज़ें आपको ले लेनी है। बालाजी महाराज से प्रार्थना करेंगे कि प्रभु, मैं प्रत्येक मंगलवार को आपका चोला चढ़ाऊंगा या प्रत्येक शनिवार को आपका चोला चढ़ाऊंगा। शनिवार या मंगलवार का नियम आपको बनाना है। मेरे कर्ज को दूर कर दीजिए, मेरे धन प्राप्ति के योग बनाइए, मेरा व्यापार बहुत अच्छा चले। ऐसा कह करके हनुमान जी के सामने आपको एक दीपक जला देना है। हनुमान जी के सामने आपको दीपक जलाना है। फिर हनुमान जी को वो माला पहना देनी है। हनुमान जी के सामने मीठा पान रख देना है और फिर ओम हनुमंते नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। दोस्तों इतना चमत्कार है इस उपाय में, इतना चमत्कार है बहुत ही ज़्यादा। लौंग लगा करके मीठा पान हनुमान जी के सामने रखें, फल रखें, दीपक हनुमान जी के सामने जलाएं, गुड़ और मसूर की दाल रख दें, एक रुपये का सिक्का हनुमान जी के सामने रख दें। फिर आपका जब जाप पूरा हो जाए, हनुमान जी की आरती करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, एक रुपये का सिक्का आपको उठा लाना है, पान में लगी हुई लौंग आपको उठा लेनी है और लाल कपड़े में बांध करके तिजोरी में रख दीजिए। जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी, हर मनोकामना आपकी पूरी होगी। ओम हनुमंते नमः।